अनुपश्य यथा पूर्वे प्रतिपश्य तथा अपरे सस्यमिव मर्त्यः पच्यते सस्यमिव अजायते पुनः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो मंत्र है ये कठोपनिषद की प्रथम वल्ली के प्रथम अध्याय का छठा मंत्र है और आज के वीडियो में हम इसे गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो ये कहता है अनुपश्य यथा पूर्वे, अर्थात आगे देखते हैं जैसे पूर्व में, प्रतिपश्य तथा अपरे, अर्थात पीछे देखते हैं वैसे अन्य दिशा में, अर्थात पूर्व दिशा के उल्टा पश्चिम दिशा। सस्यमिव मर्त्यः पच्यते, अर्थात मक्का के बीज के अनुरूप मरते हैं परिपक्व होने पर। सस्यमिव अजायते पुनः, अर्थात मक्का के बीज के अनुरूप जन्म लेते हैं पुनः। तो यहाँ पर Nachiketa जो है वह इसी विषय पे चिंतन कर रहे हैं कि जो जीवन है उसका क्या महत्व है। तो वही कहते हैं कि आप सभी दिशाओं में देख लो, आप पूर्व दिशा में देख लो या आप पश्चिम दिशा में देख लो, आप सभी जगह यह ही देखोगे कि जो सभी जन हैं या सभी प्राणी हैं वह मक्का के बीजों के अनुरूप जो है परिपक्व हो जाते हैं। परिपक्व होकर के वह मृत्यु को प्राप्त होते हैं और फिर उन्हीं बीज को जब भूमि में आरोपित किया जाता है तो पुनः जन्म हो जाता है और नया मक्का का जो पौधा है वह आ जाता है, तो फिर नई मक्का उत्पन्न हो जाती है। तो इस प्रक्रिया में कुछ भी नहीं रखा है कि आप मृत्यु से जो भय करते हैं उसमें कुछ भी नहीं रखा है। क्यों? क्योंकि मृत्यु तो होनी ही है, तो मृत्यु होगी और मृत्यु जिसकी हो गई उसका जन्म भी, भी होगा फिर। तो अपने जीवन को बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए जैसे कि एक मक्का के बीज का होते हैं, या आप पुष्प के रूप में भी देख सकते हैं कि जैसे पुष्प होता है तो जो फूल है वह पहले कली के रूप में आता है, फिर उसके पश्चात जो है वह सुंदरता में हो आता है, पूरे पूरे अपने उस सौंदर्य पे आता है और फिर उसके पश्चात जो है उसका धीरे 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 विघटन होता चला जाता है और फिर वह मुरझा के समाप्त हो जाता है। तो जीवन भी इसी प्रकार से है कि जन्म होता है बच्चे का, फिर वह युवावस्था में जो है सौंदर्य के साथ में होता है या बलिष्ठ होता है कह सकते हैं, और फिर धीरे धीरे उसका विघटन होता चला जाता है और वह समाप्त हो जाता है। अब जो जब वो पुष्प समाप्त होता है तो उसमें से फल निकलता है, फल के भीतर बीज होते हैं, वह बीज जो होते हैं उनको पुनः आरोपित किया जाए तो पुनः फिर जो है वह वृक्ष उत्पन्न होता है, पुनः फूल उस पर बने निकल के आ जाता है। तो इसी प्रकार का हमारा जीवन है। मक्का के बीज का भी उसी प्रकार से आप उदाहरण ले सकते हैं कि मक्का का बीज जो होता है जो आरंभ में तो आप देखिए कि वह मीठा होता है, और कोमल होता है और सुडौल होता है, परंतु धीरे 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 वह परिपक्व हो जाता है। परिपक्व होकर के वह बहुत ही दृढ़ और ऐसा कड़ा हो जाता है और कड़ा होकर के जो है फिर उसका फिर उसमें वो बात नहीं रहती। आ, पर उसको यदि आप आरोपित कर दें तो पुनः फिर मक्का का एक पौधा उत्पन्न होगा और उसमें से पुनः जो है मीठा मक्का का बीज निकल के आएगा, जो कि आरंभ में मीठा होता है। तो बस इसी प्रकार का हमारा जीवन है, ऐसे ही चलता है। अब इसको बहुत अधिक महत्व देना कितना उसका औचित्य है, आप ही सोचिए कि कितना औचित्य है एक जीवन को महत्व देना है। आता है चला जाता है, अधिकाधिक सौ वर्ष कोई जी लेगा, सौ सौ वर्षों में क्या कर लेगा। यदि आप संपूर्ण मानव इतिहास को देख लो तो उसमें भी सौ वर्ष कुछ नहीं है, और यदि आप उसको पूरी अस्तित्व के अनंतत्व में देखते हैं तो सौ वर्ष क्या है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है उसका उसका मूल्य। तो इस प्रकार से हम देख नहीं पाते हैं, हम अपने जीवन को बहुत मूल्य दे देते हैं, हम अपने अहंकार से बहुत जुड़ जाते हैं और छोटी छोटी बातों पे मूल्य देने लगते हैं कि भाई ये मेरे बारे में क्या सोचता है, वो मेरे बारे में क्या सोचता है, मैंने कितना धन कमा लिया, मेरी कितनी प्रतिष्ठा है, इस सब के बारे में हम सोचते हैं। हम कभी भी ये नहीं सोच पाते कि ये कितना छोटा सा जीवन है, इसका कोई भी महत्व वास्तव में नहीं है। यदि आप संपूर्ण सृष्टि के संदर्भ में इसको देखते हैं, यदि आप अनंतता के रूप में इसको देखते हैं, समय और आकाश के अनंतता के परिप्रेक्ष्य में देखते हैं, तो इसका कोई भी महत्व नहीं है। अब ऐसे देखिए ना कि जैसे कोई फूल है, वो जब सुंदर होता है बड़ा ही अपने ऊपर करने लगे, गर्व करने लगे, देखो मैं कितना सुंदर हूँ, मैं कितना सुंदर हूँ। हमें पता ही है कि भाई चार दिन की चांदनी है, वो चार दिन तक खिलेगा, उसके पश्चात तो उसे मुरझाना ही है। शरीर के लिए इतना महत्व देना, अपने अस्तित्व, शरीर के अस्तित्व के लिए, अपने अहंकार के लिए इतना महत्व देना, वास्तव में इसका कोई अर्थ नहीं है। ये तो केवल एक भ्रम है हमारे लिए जो हमने स्वयं अपने लिए उत्पन्न कर लिया है, किंतु तब भी हम ऐसे ही करते हैं। और Nachiketa को आप देखिए कि कितना परिपक्व है, इतने कुमार होते हुए उनको इतना अच्छा ज्ञान है कि वह इस बात को ठीक परिप्रेक्ष्य में देख पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं। तो वही संदेश इस मंत्र में था। आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।